नमस्कार दोस्तों, तो मैं दीपक रावत आपका आपके अपने YouTube channel the Global Academy By Deepak Rawat पर आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आपको इस चैनल पर SSC GD, SSC GD के जो 2024 में एग्जाम हुए थे उन सभी शिफ्ट के मैथ का सॉल्यूशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और आज हम सॉल्व करने वाले हैं जो हमारा 20 फरवरी 2024 को शिफ्ट कौन सी है, फोर्थ, तो 4th shift हुई थी, उसके मैथ का सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। उम्मीद है आप सभी को समझ में आएगा। और जो भी बच्चा हमसे नया जुड़ता है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, 22 विद्यार्थियों की एक कक्षा का औसत भार 42 किलोग्राम है। कि एक कक्षा है जिसमें 22 छात्र है, उनका जो एवरेज वेट है वो कितना है, 42 किलोग्राम। यदि कक्षा में 33 किलोग्राम और 39 किलोग्राम भार के दो नए विद्यार्थी शामिल हो जाते हैं तो 24 विद्यार्थियों का नया औसत क्या होगा, नया एवरेज क्या होगा। तो सबसे पहली बात, कक्षा में टोटल विद्यार्थी कितने हैं, 22, और इनका जो एवरेज है वो कितना है, 42। 22 विद्यार्थी, उनका एवरेज 42 है, इंटू कर लेंगे तो 22 दूनी 44, 22 चौक 88 और 4 92, 924। तो 924 क्या रहेगा, उनका टोटल वेट रहेगा, टोटल वेट। एवरेज और नंबर का इंटू करने से टोटल निकल के आता है। अब क्वेश्चन कह रहा है कक्षा में दो विद्यार्थी और आ जाते हैं तो विद्यार्थियों की जो संख्या हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, 24 हो जाएगी। कि नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हो जाएंगे, 24 हो जाएंगे। और उनका वेट कितना है, एक विद्यार्थी का वेट 33 है और दूसरे का कितना है, 39। तो टोटल वेट कितना हो जाएगा हमारा, 4 3 7 और 9 16, 1 और 2 3 और 3 6 और 3 9 9। तो उन सभी विद्यार्थियों का, 24 विद्यार्थियों का टोटल वेट क्या होगा, 996 होगा। और हमें एवरेज निकालना है, और एवरेज निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, सम अपॉन में टोटल नंबर। सम कितना है, 996, और टोटल नंबर कितने हैं, 24। डिवाइड कर लेंगे 4 से, 4 से 6, 4 दूनी 8, 4 चौक 16, 4 नम 36। 3 से डिवाइड कर लेंगे, 3 दूनी 6, 3 अट्ठे 24, 3 छः 9 83, बटे में कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा, और पॉइंट में कितना हो जाएगा, 41.5 किलोग्राम।
तो कक्षा के सभी विद्यार्थियों का जो एवरेज वेट रहेगा वो कितना होगा? साढ़े इकतालीस होगा। और यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। तो सबसे पहले क्या करना होगा? टोटल करना होगा। टोटल कैसे करेंगे? इंटू करके। इंटू करने से आपका टोटल आ जाएगा। फिर जो नए विद्यार्थी आते हैं उनका वेट ऐड कर देंगे और उनकी नंबरिंग संख्या भी क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। उनका एवरेज निकालेंगे तो टोटल जितना आएगा उसको डिवाइड कर देंगे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कक्षा में जितने विद्यार्थी हैं। तो सॉल्व करने के बाद कितना आया? इकतालीस पॉइंट पांच, और यहाँ पर आपका डी ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपका सेकंड क्वेश्चन जो एग्जाम में आया था, एक बार देखेंगे सभी। तेरह विद्यार्थियों के औसत अंक 130 थे। विद्यार्थी कितने हैं? तेरह हैं, उनका एवरेज 130, फिर से इंटू कर लेंगे तो टोटल कितना हो जाएगा? 1690। फिर से टोटल बन जाएगा 1690। लेकिन बाद में यह पाया गया कि एक विद्यार्थी के अंक गलती से 32 के स्थान पर 23 दर्ज कर लिए गए थे। क्वेश्चन कह रहा है कि जब हम अंकों को लिख रहे थे तो हमने क्या किया, 32 के स्थान पर क्या लिख दिया, 23 लिख दिया। इट मीन्स हमें 32 ऐड करना था, लेकिन हमने किसको ऐड कर दिया, 23 को। तो उनके अंक का सही औसत क्या होगा? अगर हमें सही औसत निकालना है तो फिर ये हमारा जो टोटल है ये सही नहीं है, गलत है, इसको भी सुधारना पड़ेगा, क्योंकि जब टोटल सुधरेगा जब तो औसत सुधरेगा। तो टोटल को कैसे सुधारेंगे? हमारा गलत नंबर कितना था जो दर्ज किया है 23 23, तो 23 को माइनस कर लेते हैं। आपने जो गलत नंबर को ऐड कर रखा है उसे क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। 10 में से 3 गया 7, 8 में से 2 गया 6, 6 1, और जो हमारा सही नंबर था उसे ऐड कर देंगे, 7 2 9, 6 3 9, 6 1। तो अपनी गलती को सुधारने के लिए क्या करेंगे, हमने जो गलत नंबर को ऐड कर रखा था उसे माइनस कर देंगे और उसके स्थान पर हम सही नंबर को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। एवरेज निकालेंगे औसत, तो औसत फिर से कैसे निकालेंगे, टोटल सम कितना आया 1699, डिवाइड में टोटल नंबर कितने हैं तेरह, थर्टीन, तेरह से भाग करेंगे, तेरह कम तेरह, तीन बचेगा, उनतालीस, तेरह तीन उनतालीस, फिर जीरो आएगी, नब्बे बन जाएगा, तेरह छिक्के अठहत्तर, तो one three zero six nine. तो आपका ए ऑप्शन क्या रहेगा यहाँ पे, सही होगा। इस क्वेश्चन में नंबरिंग ऐड नहीं होगी, नंबर्स की संख्या तेरह ही होगी, क्योंकि यहाँ पर रिप्लेस हुआ है। जब भी रिप्लेस करोगे तो संख्या क्या रहेगी, सेम रहेगी। तो एक सौ तीस पॉइंट उनहत्तर इसका क्या होगा, सही एवरेज रहेगा आपका। देख सकते हो क्वेश्चन को आप, अगर कहीं से समझ नहीं आता आप वीडियो को दोबारा से बैक कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि समझाने की स्पीड स्लो है तो आप अपने यूट्यूब से अपनी स्पीड को इंक्रीज भी कर सकते हो। अगला क्वेश्चन आपका, अगला क्वेश्चन दे रखा है, दो वर्षों के लिए एक निश्चित ब्याज दर मूलधन पर साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज क्रम से बारह हजार आठ सौ रुपए और चौदह हजार चार सौ रुपए है, मूलधन कितना है? आपको प्रिंसिपल निकालना है, आपको दोनों इंटरेस्ट दे रखे हैं, सिंपल इंटरेस्ट भी दे रखा है और कंपाउंड इंटरेस्ट भी दे रखा है, और टाइम कितना है, दो वर्ष। तो कंपाउंड इंटरेस्ट में हम ग्राफ बनाते हैं दो वर्ष का। इस कॉलम में हमारा क्या रहता है, प्रिंसिपल रहता है, फर्स्ट वाले में मूलधन होता है। इससे नीचे अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं, बॉक्स बनाते हैं, तो इन दोनों बॉक्सों में क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट होता है दो वर्ष का। पहले वर्ष का इसमें होगा, दूसरे वर्ष का इसमें रहेगा। और इसके नीचे एक कॉलम और बनाते हैं जो बोला जाता है इंटरेस्ट का इंटरेस्ट। तो ये क्या होता है, इसमें हमारा होता है डिफरेंस होता है। किसका डिफरेंस होता है, between C I and S I. उम्मीद है सारे कॉलम समझ में आए होंगे। सबसे ऊपर वाले कॉलम में क्या रहता है, प्रिंसिपल होता है। नीचे वाले कॉलम में क्या होगा, इंटरेस्ट होगा, वो भी कौन सा, सिंपल। दो वर्ष का, इस वजह से दो कॉलम बनेंगे। अगर हम नेक्स्ट कॉलम और बनाते हैं, इस कॉलम में डिफरेंस होता है किसका, सी आई और एस आई, दोनों ब्याजों का अंतर रहेगा। अगर मैं दोनों ब्याजों के डिफरेंस की बात करता हूं तो डिफरेंस कितना आएगा, माइनस कर लेते हैं, सोलह सौ रुपए क्या होगा, दोनों ब्याजों का डिफरेंस होगा। तो इस कॉलम में क्या आएगा, सोलह सौ रुपए आएगा। दूसरा इसमें क्या आता है, इंटरेस्ट आता है सिंपल, वो भी कितने का, एक साल का आएगा, एक साल का आएगा तो दो से भाग करेंगे इसको, तो ये आएगा हमारा चौसठ सौ। तो इसमें भी क्या होगा, चौसठ सौ, क्योंकि आपको ऊपर क्वेश्चन में दो साल का इंटरेस्ट दे रखा है, अगर दो का दे रखा है तो आप इसको सिंगल सिंगल में तोड़ देंगे। अब हमें प्रिंसिपल निकालना है कि प्रिंसिपल क्या होगा। तो प्रिंसिपल निकालने के लिए हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे रेट कि सोलह सौ डिवाइड में क्या आएगा, चौसठ सौ, तो ये आपका हो जाएगा वन बाई फोर। कितना हो जाएगा, वन बाई फोर। कि आप इस वैल्यू का क्या कर रहे हैं, वन बाई फोर कर रहे हैं, तो हमारा कितना आ रहा है, सोलह सौ आ रहा है। उसी प्रकार यहां पर भी इंटू कितना चला होगा, वन बाई फोर चला होगा। कि प्रिंसिपल का वन बाई फोर कितना है, चौसठ सौ रुपये है। तो प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, चौसठ सौ मल्टीप्लाई इंटू कर लेंगे, चार चौक सोलह, चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस हजार छह सौ रुपये क्या होगा, प्रिंसिपल होगा। और आपका ए ऑप्शन क्या रहेगा यहाँ पे, सही होगा।
ऊपर प्रिंसिपल को निकालने के लिए पहले हमने इन दोनों से रेट की बात करेंगे। रेट निकालने के लिए ये हमारा इंटरेस्ट कहलाएगा, ये इसका प्रिंसिपल कहलाएगा। तो 1600 डिवाइड में चौसठ सौ कितना आएगा? One by four. Exact rate को हमने नहीं निकाला है। अगर आपको रेट निकालनी है एग्जैक्ट तो वन बाई फोर इंटू में हंड्रेड रहेगा, परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो पच्चीस परसेंट आपकी इस क्वेश्चन में क्या रहेगी? रेट रहेगी, अगर रेट की बात करते हैं। लेकिन इसने हमसे रेट नहीं पूछी, इस वजह से हमने इसको परसेंटेज में कन्वर्ट नहीं किया था। हमें प्रिंसिपल निकालना था, तो प्रिंसिपल निकालने के लिए principal multiply one by four बराबर कितना होगा? Six four double zero. Calculate करने के बाद प्रिंसिपल की वैल्यू आएगी पच्चीस हजार छह सौ रुपये। इससे आगे आपका अगला क्वेश्चन रहेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन। अंकित एक वस्तु को दस परसेंट की हानि पर बेचता है, लॉस करता है दस परसेंट का। यदि वह इसे तीस परसेंट कम मूल्य पर खरीदता और इसे छब्बीस रुपए कम में बेचता तो उसे दस परसेंट का लाभ होता। वस्तु का क्रय मूल्य कितना है? सीपी आपको बताना है इस क्वेश्चन में। ऑप्शन भी आपके सामने है, तीन सौ बीस, दो सौ, तीन सौ या फिर दो सौ पचास। तो सिंप्लीफाई करते हैं। अंकित एक वस्तु को दस परसेंट की हानि पर खरीदता है तो सबसे पहले सीपी को लेट करेंगे हंड्रेड, कि उसने वस्तु को सौ में खरीदा होगा। फिर इस पे लॉस आ गया, लॉस भी कितने का है? दस परसेंट का। और सौ पर दस परसेंट का जब लॉस होगा तो वस्तु की सेलिंग प्राइस क्या आएगा? नब्बे आएगा, कि वस्तु को नब्बे रुपए में बेचा गया। इससे आगे कह रहा है यदि वह इसे तीस परसेंट कम मूल्य पर खरीदता, सीपी की बात कर रहा है, यदि उसे तीस परसेंट कम में खरीदा होता तो तीस परसेंट डाउन कर देंगे सीपी को, तो हमारा सीपी कितना हो जाएगा फिर? सेवेंटी हो जाएगा, सत्तर। कि हमने उस वस्तु को तीस परसेंट कम मूल्य में खरीदा होता, पहले सौ में खरीदा है, सौ पे तीस परसेंट डाउन कर दिया तो कितना आएगा? सत्तर। तो उसे दस परसेंट का क्या होता है? लाभ होता है। अगर उसे दस परसेंट का लाभ होता है, प्रॉफिट होता है, तो सेलिंग प्राइस कितना बनेगा? सत्तर मल्टीप्लाई दस बटे में सौ। इसका अर्थ है सात रुपए का क्या होगा? लाभ होगा। और सात रुपए का यदि लाभ होगा तो सेलिंग प्राइस कितना आएगा? सेवेंटी सेवन आएगा। अब दोनों एसपी को कंपेयर कर रहा है, दोनों एसपी को क्या कर रहा है? कंपेयर कर रहा है कि पहले तो हम उसको कितने में बेच रहे थे? नब्बे में, और अब कितने बेच रहे हैं? सतहत्तर में। तो पहले की अपेक्षा हम अपनी कीमत को कितना कम कर रहे हैं? तेरह रुपए। कितना कम कर रहे हैं? तेरह रुपए। लेकिन क्वेश्चन में कितने रुपए के लिए बोला गया था? छब्बीस रुपए। तो तेरह की वैल्यू छब्बीस रहेगी। वन यूनिट छब्बीस डिवाइड करेंगे तेरह से, कितना आएगा? दो आएगा। सीपी पूछा और सीपी को हमने कितना लेट किया था? हंड्रेड लेट कर रखा है, तो हंड्रेड की वैल्यू क्या रहेगी? दो मल्टीप्लाई में सौ, कितना आएगा? दो सौ।
तो दो सौ रुपए यहाँ पर बी ऑप्शन क्या रहेगा यहाँ पे? सही होगा। ठीक है ना? छब्बीस रुपए कम करने का अर्थ क्या हो गया ये? ये डिफरेंस हो गया बहुत सेलिंग प्राइस का। छब्बीस रुपए क्या है? डिफरेंस बिटवीन सेलिंग प्राइस, जो आपके दोनों सेलिंग प्राइस है उनके बीच का डिफरेंस होगा छब्बीस रुपए। इस वजह से हमने दोनों के सेलिंग प्राइस को निकाला है। पहला सेलिंग प्राइस कितना आया था? नाइनटी आया था। दूसरे वाला कितना आया? Seventy seven. दोनों का डिफरेंस कितना आया? तेरह। उस तेरह की वैल्यू आपको दे रखी है छब्बीस। तो वन यूनिट की वैल्यू क्या आएगी? दो आएगी। सीपी पूछा तो हंड्रेड परसेंट निकालेंगे। अगर एसपी पूछता तो हम नाइनटी की वैल्यू निकालते। अगर नया एसपी पूछता तो सेवेंटी सेवन की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका X1, X2, X3 एक काम को क्रम से नब्बे, पैंतालीस, सड़सठ पॉइंट पांच दिनों में पूरा कर सकते हैं। तीनों ने एक साथ मिलकर काम शुरू किया, लेकिन X2 ने काम पूरा होने से साढ़े तेरह दिन पहले ही काम छोड़ दिया। काम कितने दिन में पूरा हुआ ये आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने चौबीस, अठारह, सत्ताईस या फिर पच्चीस। तो काम करने वाले कौन है? एक तो x1 है, x1 करता है नब्बे दिन में, x2 करता है पैंतालीस दिन में और x3 करता है साढ़े सड़सठ। तो सड़सठ पॉइंट पांच पॉइंट को हटा लेंगे दस आएगा, पांच से कट कर लेंगे पांच दून दस, पांच एकम पांच, पांच तीन पंद्रह, तो ये आपका आएगा one three five divide by two हो जाएगा। पॉइंट टू हटा लिया तो कितना हो गया? एक सौ पैंतीस बटे में दो हो गया। एलसीएम निकालेंगे टोटल वर्क के लिए। अगर टोटल वर्क फाइंड आउट करना होता है तो एलसीएम निकालते हैं। तो इनका जो एलसीएम आएगा वो आपका हो जाएगा दो सौ सत्तर हो जाएगा। जब आप एलसीएम निकालोगे नब्बे का, पैंतालीस का और एक सौ पैंतीस का निकालेंगे। एलसीएम जो निकालना है आपको नब्बे का, पैंतालीस का और एक सौ पैंतीस का, अपॉन वाली वैल्यू को छोड़ देना है। तो एलसीएम हो गया दो सौ सत्तर, जो आपका क्या होगा टोटल वर्क रहता है, इसको क्या बोलते हैं? टोटल वर्क। तो नब्बे से डिवाइड करेंगे तो x की जो इफिशियंसी वो तीन आएगी, काम करने की दर कितनी है? तीन है। पैंतालीस से भाग करेंगे तो ये आपका डिवाइड जाएगा छह पे, तो x2 की इफिशियंसी छह रहेगी और एक सौ पैंतीस से भाग करेंगे तो दो पे जाएगा और अपॉन का जो दो था इसके साथ इंटू में रहेगा, ठीक है ना। अपॉन जो दो होगा इसके साथ क्या रहेगा? इंटू में रहेगा, क्योंकि जब भी हम डिवाइड करते हैं दो सौ सत्तर डिवाइड बाई एक सौ पैंतीस तो थर्ड वाली जो टर्म होती है वो ऊपर जाती है, आपको पता होगा। तीसरी संख्या जो रहेगी ऊपर जाएगी, तो एक सौ पैंतीस से ये दो पे डिवाइड होगा और दोनों का इंटू करेंगे तो चार आ जाएगा।
अब क्वेश्चन ये कह रहा है, लेकिन x2 ने काम पूरा होने से साढ़े तेरह दिन पहले काम छोड़ दिया। समझने के लिए एक लाइन का यूज़ करता हूँ मैं कि काम की शुरुआत यहाँ से करनी, स्टार्टिंग यहाँ से होगी और काम का जो एंड है वो यहाँ पे हो जाएगा। अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि जहाँ पर काम समाप्त होता है, काम पूरा जहाँ पर होता है उससे साढ़े दिन पहले, साढ़े तेरह दिन पहले आ जाओ। It means इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में जो गैप है वो साढ़े तेरह दिन का है, और साढ़े तेरह दिन का हो गया, अर्थ हो गया सत्ताईस बटे में दो हो गया कि इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में जो गैप है वो साढ़े तेरह दिन का है, और साढ़े तेरह दिन का अर्थ क्या हो गया, सत्ताईस बटे दो। इसके लिए क्या बोला है कि x2 ने क्या कर दिया था, काम को छोड़ दिया था। अगर इस हिस्से में x2 ने काम नहीं किया तो किया किसने था? बात ये इंपॉर्टेंट है कि x2 ने इसमें काम नहीं किया तो काम किसने किया था, x1 ने और x3 ने मिलकर काम किया था इस हिस्से में, और पहले वाले हिस्से में तीनों काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर x1 और x3 की क्षमता कितनी रहेगी? अगर x1 और x3 की बात करते हैं तो x1 की कितनी है, तीन, और x3 की कितनी है, चार, तो दोनों की मिला के कितनी हो जाएगी, सात हो जाएगी। कि x1 और x3 की जो क्षमता है वो हो जाएगी सात। अब हम काम निकाल देंगे कि इन्होंने कितना काम किया था, तो सत्ताईस बटे में दो गुना में सात, तो काम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सात सात उनचास, सात दूनी चौदह और चार अठारह, और दो से भाग करेंगे, दो नाम अठारह, दो चौक आठ, कि चौरानवे पॉइंट पांच काम क्या हो गया, माइनस हो गया। कि इस हिस्से में इन दोनों ने कितना काम किया था, चौरानवे पॉइंट पांच काम किया था। तो चौरानवे पॉइंट पांच काम को माइनस कर लेते हैं, माइनस करेंगे पॉइंट पांच, नौ में से चार गया पांच, छह में से नौ गया सात, एक। तो हमारा जो पहला काम होगा जिसमें तीनों काम कर रहे थे वो काम कितना होगा, एक सौ चौहत्तर पॉइंट पांच। इसे किसने किया था, तीनों ने, और तीनों की क्षमता कितनी हो जाएगी, छह तीन नौ और चार तेरह, तो इसको तेरह से भाग कर देंगे तो हम समय निकाल देंगे इसका। अब तेरह कम तेरह, चार बचेगा पैंतालीस, तेरह तीन उनतालीस, छह बचेगा तेरह पंजे पैंसठ। तो इस काम को करने में भी कितने दिन लगते हैं, साढ़े तेरह दिन लगते हैं। जो पहले वाला काम होता है उसमें भी कितना समय लगता है, साढ़े तेरह का। पूछा है काम कितने दिन में पूरा हुआ, तो काम पूरा होगा साढ़े तेरह दिन ये हो गए और साढ़े तेरह दिन ही बाद के हो गए, तो टोटल नंबर ऑफ डेज कितने हो जाएँगे, नंबर ऑफ डेज हो जाएँगे आपके ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस हो जाएँगे।
साढ़े तेरह दिन उन्होंने पहले काम किया और साढ़े तेरह दिन ही उन्होंने बाद में काम किया, तो काम को पूरा होने में कुल कितना समय लगेगा? सत्ताईस दिन लगेंगे। और यहाँ पर आपका सी ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन का आया था, divide plus multiply minus multiply, और बोर्ड मास रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले हम डिवाइड को सॉल्व करते हैं, डिवाइड के बाद मल्टीप्लाई, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। तो सबसे पहले हम डिवाइड करेंगे, तो डिवाइड करने पर कितना आएगा? चार पंजे बीस, जीरो आएगी चार चौक सोलह, प्लस बत्तीस मल्टीप्लाई छह माइनस छब्बीस मल्टीप्लाई में तीन। इसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे, यहां पर मल्टीप्लाई हो जाएगी और यहां पर भी मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो पांच सौ चार प्लस छह दूनी बारह, अठारह एक उन्नीस हो जाएगा, छब्बीस तिया अठहत्तर हो जाएगा। दोनों को ऐड करेंगे, चार दो छह नौ, पांच एक छह, माइनस अठहत्तर करेंगे, सोलह में से आठ गया तो आठ बचेगा, आठ में सात गया एक, छह, तो छह सौ अठारह। तो सिंप्लीफाई करने पे हमारा कितना आ जाएगा? छह सौ अठारह आएगा, और सी ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। तो बोर्ड मास रूल है, सबसे पहले डिवाइड रहेगा यहाँ पे, addition sorry divide multiply addition and subtraction, sign की बात कर रहा हूं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका सिंपल इंटरेस्ट का है कि एक निश्चित धनराशि साधारण ब्याज की दर पर दस वर्षों में स्वयं की सात गुनी हो जाती है। कि कोई राशि दस साल में क्या हो जाती है, अपने आप की सेवन टाइम्स हो जाती है। तो बीस वर्षों में समान धनराशि ब्याज दर पर कितने रुपए हो जाएगी, स्वयं की बतानी कितने हो जाएगी। तो सिंपल इंटरेस्ट की एक खासियत है, वो टाइम के अकॉर्डिंग मल्टीपल चलती है। जैसे कि कहने का अर्थ है, अगर एक साल में पांच रुपए ब्याज बनता है तो अगले साल भी पांच रुपए ही ब्याज मिलेगा। कि सिंपल इंटरेस्ट जो होता है वो हर ईयर का, हर साल का क्या होता है, बराबर होता है। तो इसमें बोला गया है पहली लाइन कि कोई राशि, राशि का अर्थ प्रिंसिपल होता है, कितनी हो जाती है, सेवन टाइम्स हो जाती है। तो अमाउंट की बात कर रहा है कि यदि हमने एक रुपए उधार दिया है तो आपको रिटर्न में कितना मिलेगा, सात रुपए मिलेगा, जिसके लिए टाइम कितना लगेगा, दस वर्ष लगेंगे। कि एक रुपए को सात रुपए होने में जो टाइम लगता है वो कितने का लगता है, दस वर्ष का लगता है। तो यहां पर जो इंटरेस्ट आएगा, सिंपल इंटरेस्ट आएगा, वो कितना आएगा, छह आएगा। लेकिन क्वेश्चन ये कह रहा है यदि दस साल में सात गुनी होती है तो आपको बताना है कि बीस साल में कितनी हो जाएगी। तो क्वेश्चन का अर्थ समझना है, यदि दस वर्ष में ब्याज कितना मिलता है, छह मिलता है, तो बीस वर्ष में ब्याज कितना मिलेगा, फिर बारह रुपए मिलेगा।
अगर 10 वर्ष में जो ब्याज छह रुपये आता है तो 20 वर्ष में कितना हो जाएगा? 12 हो जाएगा, छह और छह बारह हो जाएगा। तो राशि प्रिंसिपल एक होगा, एक रुपए प्रिंसिपल हो गए, बारह रुपए इंटरेस्ट हो गया, तो राशि कितनी हो जाएगी? तेरह गुनी हो जाएगी, थर्टीन टाइम्स हो जाएगी। तो यहाँ पर ए ऑप्शन क्या होगा? सही होगा कि राशि कितनी गुनी हो जाएगी? तेरह गुनी हो जाएगी बीस वर्ष में। दस वर्ष का ब्याज कितना है? छह रुपए है, तो आपको निकालना होगा बीस वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा। तो दस वर्ष का छह रुपए ब्याज होता है तो सिंपल सी बात है, तो बीस वर्ष का बारह ही होगा। दस में छह, अगले दस में भी छह, तो बारह रुपए तो ब्याज ही हो गया। एक रुपये हमने उधार दिया था प्रिंसिपल जो था, तो बारह एक राशि कितनी हो जाएगी, अमाउंट कितना हो जाएगा, फिर तेरह रुपए हो जाएगा। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा वो आपका क्या होगा, तेरह रुपए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, एक आदमी एक रुपए में पैंतीस आम खरीदता है, एक आदमी एक रुपए में पैंतीस आम खरीदता है, एक रुपए में कितने आम बेचने पर उसे तीस परसेंट की हानि होगी? क्वेश्चन कह रहा है कि एक आदमी एक रुपए में कितने आम खरीदता है? पैंतीस आम खरीदता है, तो एक रुपए में कितने आम बेचे कि उसे तीस परसेंट की हानि हो। सबसे पहले आपको यहां पे समझना है, खरीदता है तो सीपी की बात कर रहा हूं, और एक रुपए में कितने आम? पैंतीस आम। तो क्वेश्चन में आपको रुपए से मतलब नहीं होता, आपको वस्तु से मतलब होता है कि हमने वस्तु कितनी खरीदी है। तो वस्तु आपके पास कितनी है? पैंतीस आम। पैंतीस आम कितने रुपए में? एक रुपए में। तो मुझे एक आम के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि एक आम कितने का है, तो एक आम बनेगा एक बटे पैंतीस रुपए का, ठीक है ना। तो हमें क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए पैंतीस आम से मतलब नहीं है, हमें मतलब है केवल एक आम से कि एक आम कितने रुपए का रहेगा। तो एक आम बनेगा एक बटे पैंतीस का। अब यहाँ पर ये फ्रैक्शन का रूप लिया है इसने एक बटे पैंतीस ने, तो ये पैंतीस को आपको ध्यान रखना है। अपॉन का जो नंबर है वो किसको बता रहा है? नंबर ऑफ मैंगो को बता रहा है, आम की संख्या को बता रहा है। लेकिन अपर नंबर किसको बता रखे चल रहा है? रुपए को डिनोट कर रहा है। जब एक बटे पैंतीस आ गया, फ्रैक्शन इसमें आई है, तो अपॉन का जो नंबर है पैंतीस जो थर्टी फाइव जो है वो आपके नंबर ऑफ मैंगो को बता रहा है, आमों की संख्या को बता रहा है। लेकिन अपर नंबर जो है वो आपको क्या बता रहा है? रुपए को डिनोट कर रहा है। तो हमारा सीपी कितना हो गया? एक बटे पैंतीस हो गया। लॉस कितने का है? तीस परसेंट का। निकालना क्या? सेलिंग प्राइस। तो सेलिंग प्राइस निकालने के लिए सबसे पहले सीपी आता है। सीपी हो गया one upon thirty five, multiply loss percent को हम हंड्रेड में से क्या करते हैं? माइनस करते हैं, और हंड्रेड में से जब माइनस करोगे तीस को तो कितना आएगा? सत्तर आएगा, डिवाइड में सौ।
क्योंकि सेलिंग प्राइस का जो फॉर्मूला होता है वो क्या बनता है, सीपी, कि वस्तु को कितने में खरीदा, into hundred plus minus profit या लॉस परसेंटेज। आप वस्तु को या तो प्रॉफिट में बेचोगे या फिर लॉस में बेचोगे। प्रॉफिट है तो ऐड करेंगे, लॉस है तो माइनस करेंगे, डिवाइड में कितना रहेगा, हंड्रेड रहेगा। तो ये आपका सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला रहेगा। कैलकुलेट करते हैं, पैंतीस से डिवाइड हो गया दो पे और दो से डिवाइड हो गया पचास पे, तो ये आपका आया एक वटे में पचास आया। फिर से फ्रैक्शन आई है, और मैंने आपको पहले अभी बताया था ऊपर कि अपर नंबर किसको बताता है, रुपए को बताता है, और लोअर नंबर किसको बता रहा है यहाँ पे, ये नंबर ऑफ आर्टिकल या नंबर ऑफ मैंगो, ऐसे बोल सकते हो। इसका अर्थ है एक रुपए में कितने हैं, पचास। एक रुपए में कितने हैं, पचास। तो एक रुपए तो वहां पे दे ही रखा है, तो आमुक संख्या क्या हो जाएगी फिर, पचास हो जाएगी। तो आमुक संख्या क्या रहेगी, पचास रहेगी। एक रुपए में कितने रहेंगे, पचास हो जाएंगे। उम्मीद है समझ में आया होगा। इससे आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। एक बस अपने निर्धारित समय से साठ मिनट देरी से रवाना होती है। क्वेश्चन कह रहा है कि एक बस अपने पॉइंट से चलती है और वह साठ मिनट लेट चलती है, लेकिन तीन सौ किलोमीटर दूर स्थित गंतव्य तक समय पर पहुंचने के लिए, और वह क्या करे कि वह समय पर पहुंच जाती है, उसकी सामान्य चाल में तीस किलोमीटर पर आवर की वृद्धि की जाती है। अब उसको क्या किया जाता है कि टाइम पर पहुंचने के लिए उसकी स्पीड को क्या कर दिया जाता है, इंक्रीज कर दिया जाता है दस किलोमीटर पर आवर। तो बस की सामान्य चाल कितनी है ये आपको बताना है कि तीन सौ किलोमीटर की दूरी को तय करने के लिए उसकी जो नॉर्मल स्पीड थी वो क्या थी, ये आपको बताना है। तो सॉल्व करते हैं। हम स्पीड को लेट कर रहे हैं कि बस की जो स्पीड है वो क्या है, एक्स है। बस की स्पीड क्या है, एक्स है, और डिस्टेंस कितनी है, तीन सौ। तो इसको टाइम कितना लगेगा, टाइम का फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। सेकंड, सेकंड में क्या रहा है, हम उसकी स्पीड को क्या कर देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं। कितना, दस। तो न्यू स्पीड हो जाएगी एक्स प्लस के दस। स्पीड को इंक्रीज कर दिया तो न्यू स्पीड एक्स प्लस के दस। डिस्टेंस सेम है तीन सौ, तो यहां पर टाइम कितना लगेगा इसको, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, ये लगेगा। अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि हमने दोनों के टाइम को निकाल दिया है, तो दोनों के टाइम में डिफरेंस कितने का है, साठ मिनट का।
कि वह कितने मिनट का गैप लगता है उन्हें? साठ मिनट, इसका अर्थ है एक घंटे का। कि इन दोनों टाइमों में जो डिफरेंस है वो एक घंटे का है। अगर मैं इन दोनों में बात करता हूँ कि कौन सी वैल्यू ग्रेटर है दोनों में, टाइम की जो वैल्यू आपको गिवन है दो, इनमें ग्रेटर वैल्यू कौन सी रहेगी? इसमें ग्रेटर वैल्यू वो होगी जिसमें स्पीड क्या होगी? कम होगी। और स्पीड किसमें कम है? पहले वाले में कम है, क्योंकि इसमें तो हमने स्पीड को इंक्रीज कर रखा है। इट मीन्स टाइम की वैल्यू ये ग्रेटर है। 300 डिवाइड में कितना? एक्स माइनस 300 डिवाइड में कितना? एक्स प्लस दस। और इन दोनों में जो गैप है, टाइम का जो गैप है वो कितना रहेगा? वन आवर का रहेगा, साठ मिनट का रहेगा। इससे आगे यदि मैं इसको सिंप्लीफाई करता हूं तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन से बचना है तो आप ऑप्शन का यूज कर सकते हो। सबसे पहले देखिए 300 किससे डिवाइड हो सकता है आसानी से? 40 से तो डिवाइड होगा नहीं। अगर मैं x की वैल्यू साठ मानता हूं ऑप्शन से तो यहां पर टाइम कितना लगेगा? पांच लगेगा। अगर मैं x की वैल्यू ऑप्शन से साठ लेता हूं तो यहां पर टाइम कितना हो जाएगा? पांच बनेगा। अगर मैं यहाँ पे साठ रखूंगा, साठ और दस सत्तर, और सत्तर से भाग नहीं होगा, सत्तर से कंप्लीटली भाग नहीं होगा, तो टाइम का गैप एक घंटे का भी नहीं आएगा, क्योंकि दोनों नंबर कंप्लीटली डिवाइड जाएंगे। इसलिए साइड भी क्या हो गया? गलत हो गया। अब x का मान 50 पुट करेंगे, जब x का मान 50 पुट करेंगे तो कितना बनेगा ये? ये आपका यहाँ पे आ जाएगा 6, और यहां पे पुट करेंगे तो 50 और 10 कितना हो जाएगा? 60, तो यहाँ पे कितना आएगा? 5। अब देखिए दोनों टाइमों में कितने का गैप है? एक घंटे का गैप है, और एक घंटे का गैप है तो फिर 50 हमारा क्या होगा? सही ऑप्शन रहेगा, ठीक है ना। तो 50 हमारा क्या होगा? सही होगा। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन से यदि बचना है तो आप x की वैल्यू ऑप्शन से पुट कर देंगे। ऑप्शन आपके पास है साठ, चालीस, पचास या फिर 30, और टाइम का गैप कितना आना चाहिए आपका? साठ मिनट एक घंटे का आना चाहिए। अगला क्वेश्चन रहेगा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन भी सिंप्लीफिकेशन का है और आपको साइन दे रखे माइनस, डिवाइड और मल्टीप्लाई। तो सबसे पहले क्या होगा? डिवाइड होगा, तो 443 डिवाइड कर देंगे दो से, 113 आएगा, मल्टीप्लाई में 5। इसके बाद क्या करेंगे? मल्टीप्लाई करेंगे, 565 आएगा। दोनों में ग्रेटर वैल्यू कौन सी है? 565, जो किसकी है? माइनस की। तो हमारा आंसर भी किसमें आएगा? माइनस में आएगा। 5 में से 3 गया 2, 6 में से 4 गया 2, 5 में से 4 गया 1, तो माइनस में 122 हमारा क्या होगा? आंसर होगा। तो बी ऑप्शन क्या रहेगा यहाँ पे? सही होगा कि माइनस एक सौ बाईस।
अगला क्वेश्चन आपका, तीन व्यक्तियों की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात पांच अनुपात सात है। छह वर्ष पहले उनकी आयु का योग सतासी था, उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। वर्तमान आयु पूछी है और वर्तमान आयु तीनों की पूछ रखी है, तो दो तरीके करने के, एक तो आप इनका रेशो बना सकते हो कि इनका रेशो तीन पांच सात किसका आ रहा है, तो छह तीन अठारह, छह से दस, छह से सात, तो पहले ऑप्शन का जो रेशो है वो कितना है, तीन दस सात आएगा। इट मीन्स पहला ऑप्शन गलत रहेगा फिर तो। दूसरे की बात करता हूं, सात से डिवाइड करेंगे, सात की इक्कीस, सत्तू पन्ने पैंतीस और सात सात उनचास, तो इसका रेशो कितना हो गया, तीन पांच सात हो गया। एक तो ये आंसर हो सकता है। अगले की बात करते हैं, नौ तीन सत्ताईस, नौ पंजे पैंतालीस, नौ सत्ते तिरसठ, ये भी हो सकता है। आठ से तीन, आठ से पांच, आठ से सात, तो तीन ऑप्शन हमारे तीन पांच सात में आ रहे हैं। दूसरी कंडीशन थी छह साल पहले उनकी आयु का योग सतासी है, तो आप ऐसे कर सकते हो, तीनों की आयु में से छह छह माइनस करके उनका ऐड करेंगे और ऐड करने पे कितना आना चाहिए, सत्तासी सतासी आना चाहिए। तो एक तो ये तरीका रहेगा आपका ऑप्शन से करने का। दूसरा कंप्लीट करते हैं, तीन व्यक्तियों की आयु का अनुपात कितना है, तीन अनुपात पांच अनुपात सात, तो तीनों में एक्स मल्टीपल कर लेंगे। देखो, तो छह वर्ष पहले, तो छह वर्ष पहले के लिए माइनस करेंगे छह को, पांच एक्स माइनस छह और सात एक्स माइनस छह। छह वर्ष पहले, पहले के लिए एज क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, बाद के लिए एज को क्या करते हैं, प्लस कर देते हैं। और इन सभी का जो योग है, प्लस जो आएगा एडिशन, वो कितना आएगा, सत्तासी आएगा। तो सभी को ऐड करेंगे, सात पांच बारह और तीन पंद्रह एक्स माइनस के अठारह बराबर कितना आएगा, सतासी आएगा। कि छह वर्ष पहले उनकी आयु का योग कितना है, सतासी है। तो पंद्रह एक्स बराबर कितना हो जाएगा, सतासी प्लस के अठारह, आठ सात पंद्रह, एक सौ पांच हो जाएगा। तो एक्स का मान आएगा एक सौ पांच, डिवाइड करेंगे पंद्रह से, और पंद्रह से भाग करने पे कितना जाएगा, सात। तो एक्स का मान क्या हो गया, सात हो गया। अब एक्स का मान पुट कर देंगे, इंटू कर देंगे वर्तमान वाले में, और जब x का मान रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हमारा बनेगा इक्कीस, सात इक्कीस, ये कितना बनेगा पैंतीस, और ये कितना हो जाएगा उनचास। जब x का मान पुट करेंगे तो 21, 35 और उनचास बनेगा। तो ऑप्शन क्या रहेगा, बी ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, सही होगा। तो सबसे पहले उनकी आयु का रेशो दे रखा है, रेशो में हम x इंटू कर लेंगे। इंटू करने के बाद उसमें बोला गया है क्वेश्चन में छह वर्ष पहले, तो छह वर्ष पहले के लिए हम छह को क्या करेंगे, तीनों में से माइनस करेंगे। तो तीनों में मैंने छह को माइनस कर दिया। फिर हमें क्या दे रखा है, उनका योग दे रखा है। योग के लिए क्या करते हैं, प्लस करते हैं। और कितना दे रखा है, एट्टी सेवन सतासी दे रखा है। तो इन सभी का जब योग किया कितना आया, पंद्रह एक्स माइनस अठारह बराबर सतासी। सिंप्लीफाई किया तो एक्स का मान सात आ गया, सात से इंटू कर देंगे तो हमारा आंसर आएगा इक्कीस, पैंतीस और उनचास आएगा। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के पास नाशपाती और आड़ू तेरह अनुपात सॉरी दस अनुपात तेरह के अनुपात में है। सेलिन के पास नाशपाती और आड़ू सात अनुपात नौ के अनुपात में है। विक्रम के पास पांच अनुपात सात के अनुपात में है। किसके पास नाशपाती और आड़ू अधिक अनुपात में है? अधिक का अर्थ आपको ग्रेटर रेशो बताना है कि इन तीनों में ग्रेटर रेशो कौन सा होगा। दस अनुपात तेरह ग्रेटर है, सात अनुपात नौ ग्रेटर है, या फिर पांच अनुपात सात ग्रेटर है। तो ग्रेटर रेशो निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? एक तो होता है डिवाइड करके और एक होता है क्रॉस मल्टीप्लाई करके। तो दस डिवाइड में टोटल कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा। सात डिवाइड में टोटल कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। पांच डिवाइड में कितना हो जाएगा टोटल, बारह हो जाएगा। क्रॉस करके आप निकाल सकते हो कि कौन सा नंबर बड़ा है। अगर मैं इन दोनों में बात करता हूं पहले दो में कि इन दोनों में ग्रेटर कौन सा है, तो सोलह गुना के दस कितना हो जाएगा, एक सौ साठ, और तेईस गुना के सात, सात के इक्कीस, दो, सात दूनी चौदह और दो सोलह। अगर मैं इन दोनों में बात करता हूं कि इन दोनों में ग्रेटर कौन सा है, one six one, it mean seven upon sixteen. तो इन दोनों में तो कंफर्म हो गया कि ये वाला बड़ा है और हमें ग्रेटर निकालना है तो इसको हम कैंसिल कर देंगे। अब इसकी तुलना करनी है इससे, तो बारह सत्ते चौरासी, सोलह पंजे अस्सी। अब देखिए इन दोनों में कौन सा ग्रेटर है, एट्टी फोर ग्रेटर है, तो इट मीन्स ये वाला ही हमारा क्या रहेगा, ग्रेटर रहेगा, सेवन रेसो नाइन। और सेवन रेसो नाइन किसका था, सेलिन का, तो सेलिन का रेसो क्या रहेगा, ग्रेटर रहेगा। एक और दोबारा से देख लीजिए मैंने क्या किया था, एक बार अगेन फिर से रिपीट कर देता हूं।
कि पृथ्वी के पास नाशपाती कितनी है? तेरह। अपॉन में टोटल नंबर ऑफ़ फ्रूट कितने हो जाएँगे? तेईस हो जाएँगे, ट्वेंटी थ्री हो जाएँगे। सेम सात अपॉन में टोटल कितना होगा? सोलह रहेगा। और पाँच अपॉन में टोटल कितना होगा? बारह रहेगा। तो मैं ये कह रहा था कि इन दोनों में ये पता करना कि ग्रेटर कौन सा है तो क्रॉस मल्टीप्लाई से आप कर सकते हो। तो इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे क्रॉस तो 16 गुना के 10 एक सौ साठ रहेगा और 23 गुना के साथ सात इक्कीस, दो, सात दूनी चौदह और दो सोलह। तो इन दोनों में ग्रेटर वैल्यू कौन सी है? वन सिक्स वन। अगर वन सिक्स वन ग्रेटर है तो इन दोनों में हमारा ये वाला रेशो क्या है? बड़ा है। पहले दो में सात बटे सोलह क्या ग्रेटर है। तो हमें ग्रेटर की तरफ़ ही जाना है तो जो कम वाला है उसे कैंसिल कर देंगे। इसके बाद क्या करना है? इसके बाद इसके साथ तुलना करनी है कि अब इन दोनों में कौन सा बड़ा है और इन दोनों में जो बड़ा रहेगा वो हमारा क्या होगा? ग्रेटर ही होगा। तो फिर से क्रॉस, बारह सत्ते चौरासी, सोलह पंजे अस्सी। तो इन दोनों में कौन सा ग्रेटर है अब? चौरासी ग्रेटर है। ये वाला छोटा रह गया, ये भी कैंसिल हो गया फिर। लास्ट में फाइनल डिसीज़न क्या आया कि सबसे बड़ा कौन सा था? सात बटे सोलह। और सात बटे सोलह का अर्थ क्या है? सात सेवन रेशो नाइन, जो किसका था? सेलिन का। तो सेलिन का रेशो क्या होगा? सबसे अधिक अनुपात में होगा, बड़े में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका। पैंतीस अनुपात, सॉरी, पैंतीस की पावर उनतीस को दस से भाग करने पर शेष क्या होगा? रिमाइंडर आपको बताना है। आप जब भी किसी भी नंबर को दस से डिवाइड करो, किसी भी नंबर को, तो उस नंबर का जो यूनिट डिजिट होगा, इकाई का अंक जो होगा, वही हमारा क्या होता है? रिमाइंडर होता है। अगेन फिर से बोल रहा हूं, जब भी आप किसी भी संख्या को, नंबर को 10 से डिवाइड करोगे तो उस संख्या का जो इकाई का अंक होगा वह हमारा क्या होगा? रिमाइंडर होगा। जैसे मैं आपको समझाने के लिए बात करता हूं, मैं 12 को 10 से भाग कर रहा हूं तो 10 से कम 10 कितना बच गया? दो। दो रिमाइंडर है और दो ही क्या था इसका? यूनिट डिजिट था। अगर मैं 47 सैंतालीस को 10 से भाग करता हूं, चार पे जाएगा दस चौक चालीस, कितना बचेगा? सात। सात क्या होगा? रिमाइंडर होगा। उसका यूनिट डिजिट भी क्या है? सात ही है। कि संख्या का जो इकाई का अंक होता है, हमारा रिमाइंडर भी क्या होता है? वही रहता है। तो इस प्रकार से आपको समझना है, जब आप 35 की पावर को सिंप्लीफाई करोगे तो इस नंबर का जो इकाई का अंक आएगा, यूनिट डिजिट आएगा, वो क्या आएगा? पांच आएगा। ठीक है ना? 35 की पावर को जब भी आप सिंप्लीफाई करोगे तो इसका जो इकाई का अंक क्या आएगा? पांच आएगा। और 10 से भाग करेंगे तो क्या होगा? जो इसका इकाई का अंक है वही क्या होगा? रिमाइंडर होगा। तो इसका आंसर क्या बनेगा? पांच बनेगा। तो सी ऑप्शन क्या होगा?
पाँच। तो अगेन आप ध्यान रखोगे हमेशा, जब भी किसी भी संख्या को 10 से भाग करते हैं तो उसका इकाई का जो अंक होता है वो हमारा क्या होता है, रिमाइंडर होता है। जब भी आप किसी भी नंबर को 100 से भाग करोगे, 100 से भाग करोगे, तो उसके जो लास्ट के टू डिजिट होंगे वो हमारा क्या होगा, रिमाइंडर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, यदि किसी ड्रेस का मूल्य आठ सौ रुपए से घटाकर सात सौ बीस रुपए कर दिया जाए, कि किसी ड्रेस का जो मूल्य है आठ सौ रुपए से घटाकर कितना कर दिया, सात सौ बीस, तो क्या हो गया, लॉस हो गया। लॉस कितने का हो गया, अस्सी का हो गया। तो लॉस परसेंटेज अस्सी डिवाइड में आठ सौ इंटू में सौ, दो जीरो कैंसिल हो जाएगी, आठ से भाग करेंगे दस परसेंट। तो ड्रेस के मूल्य में कितने परसेंट कमी होगी, दस परसेंट की कमी होगी, तो सी ऑप्शन क्या होगा, दस रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, एक गोले की त्रिज्या तीन पॉइंट पांच सेंटीमीटर है, गोले का कुल पृष्ठीय क्या होगा, मेंसुरेशन का क्वेश्चन है। तो volume of sphere, sorry total surface area of sphere पूछा है, और स्पेस स्फीयर का कोई सा भी एरिया हो वो सेम रहता है, फोर पाई आर स्क्वायर. जो स्फीयर होता है उसका C S A and T S A curved surface area, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, और टी एस ए संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, दोनों का क्या रहता है, सेम फॉर्मूला होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. और आपको आर गिवन है कितनी, तीन पॉइंट पांच, तो एरिया निकाल देंगे, वैल्यू पुट करेंगे फोर, पाई का मान होता है बाईस बटे सात और आर का स्क्वायर तीन पॉइंट पांच मल्टीप्लाई तीन पॉइंट पांच, पॉइंट को हटा लेंगे, डिवाइड में दस और इसका भी दस, कट करते हैं सात से पांच, पांच से दो, दो से दो पे जाएगा, दो से पांच पे जाएगा, पांच से सात पे जाएगा और इंटू करेंगे तो एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एरिया को जो यूनिट होती है वो स्क्वायर में रहती है, तो एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर स्क्वायर सी ऑप्शन क्या रहेगा, सही होगा। वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है, अगर हमें वॉल्यूम ऑफ स्फीयर निकालना पड़ जाए तो फॉर्मूला होगा चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ये वॉल्यूम ऑफ स्फीयर रहता है। नेक्स्ट आपका अगेन सिंप्लीफिकेशन है, तो सिंप्लीफाई करेंगे, ब्रैकेट सॉल्व करना है फोर्टी एट माइनस, माइनस करने में कितना आ जाएगा, बारह आएगा, ब्रैकेट बंद है यहाँ पे, डिवाइड यहाँ पे क्या आएगा, बारह आएगा, इसके बाद माइनस कर लेते हैं, कितना आएगा? छत्तीस आएगा, डिवाइड में बारह, और बारह से भाग करेंगे तीन आएगा, तो बारह थी छत्तीस, सी ऑप्शन। कोई भी बच्चा ऐसा नहीं करेगा कि सर डिवाइड पहले होगी, डिवाइड पहले तब होगी, ब्रैकेट भी तो है, ये अलग से ब्रैकेट भी रखा है, तो ब्रैकेट सिंप्लीफाई होगा, उसके बाद डिवाइड जाएगी आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोनू अकेले एक मैच को 125 दिन में बना सकता है, जबकि मोनू अकेला इसे 250 दिनों में बना सकता है। मोनू काम शुरू करता है और 75 दिनों तक काम करता है। सोनू शेष काम कितने दिन में पूरा कर लेगा? रिमेनिंग वर्क का आपको टाइम बताना है। तो सोनू करता है 125 में और मोनू करता है 250 में। एलसीएम कर लेंगे, एलसीएम हो जाएगा 250, 125 से भाग करेंगे 2 और 250 से भाग करेंगे 1। तो सोनू के काम करने की क्षमता 2 है और मोनू के काम करने की क्षमता 1 है। काम को शुरू कौन करता है? केवल मोनू करता है। काम को शुरू कौन करता है? केवल मोनू करता है। और मोनू की क्षमता कितनी है? 1 है। और कितने दिन तक करता है? 75 दिन तक करता है। तो मोनू का 75 दिन का काम कितना हो जाएगा? 75 हो जाएगा। तो 75 काम को यहाँ से माइनस कर लेंगे तो कितना बच गया? रिमेनिंग वर्क कितना होगा हमारा? 175 होगा। ये हमारा क्या हो गया? रिमेनिंग वर्क हो गया। अब बोला गया इस क्वेश्चन को कि अब सोनू को काम करना है, शेष काम को कितने में करेगा? अब सोनू का टाइम निकालना है। टाइम निकालने का फॉर्मूला रिमेनिंग वर्क डिवाइड में इफिशियंसी। तो रिमेनिंग वर्क है 175 और इफिशियंसी कितनी है? इफिशियंसी किसकी चाहिए? सोनू की। सोनू की कितनी है? दो। दो से भाग करेंगे, दो अट्ठे सोलह, दो सत्ते चौदह, सतासी पॉइंट पांच। तो रिमेनिंग वर्क में कितना टाइम लगेगा? सतासी पॉइंट पांच, साढ़े सतासी दिन लगेंगे। तो बी ऑप्शन क्या रहेगा? आंसर होगा। अगर पूछता है टोटल नंबर ऑफ डेज कितने लगे, कि काम को पूरा होने में कुल कितना समय लगा, तो काम पूरा करने का यदि आंसर देना पड़ता तो फिर आपका आंसर बनता आपका पिछहत्तर दिन तो पहले वाले मोनू के, उसके बाद के साढ़े सतासी, पांच, सात पांच बारह, आठ सात पंद्रह, सोलह, तब आपका आंसर ये रहता। अगर पूरे काम का समय पूछ लिया जाता तो हमारा आंसर फिर क्या आता? एक सौ बासठ पॉइंट पांच आता। लेकिन क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि हमें शेष काम का बताना है और शेष काम का आंसर क्या रहेगा फिर हमारा साढ़े सतासी ही रहेगा। आपका अगला क्वेश्चन रहेगा इसके बाद, एक वस्तु का अंकित मूल्य एमआरपी दे रखा है ग्यारह हजार आठ सौ रुपए और इसका सेलिंग प्राइस है डबल सेवन डबल एट, तो इसका डिस्काउंट छूट परसेंट क्या होगी? तो सबसे पहले हम डिस्काउंट निकालेंगे। डिस्काउंट क्या होता है? डिफरेंस होता है बिटवीन एमआरपी और एसपी का। तो ग्यारह हजार आठ सौ में से माइनस कर देंगे डबल सेवन डबल एट, दस में से आठ गया दो, नौ में से आठ गया एक, सात में से सात गया जीरो और ग्यारह में सात गए चार।
डिस्काउंट परसेंटेज अगर निकालना है तो डिस्काउंट डिवाइड में हमारा आता है एमआरपी इंटू में सौ। अगर डिस्काउंट परसेंटेज निकालना है तो डिस्काउंट डिवाइड एमआरपी इंटू में सौ रहेगा। डिस्काउंट की वैल्यू कितनी है? Four zero one two. MRP कितना है? One one eight double zero और इंटू में क्या रहेगा? सौ रहेगा। दो ज़ीरो कैंसिल हो जाएँगे। एक सौ अठारह से इसको भाग करेंगे तो ये आपका डिवाइड कितने पे जाएगा? चौंतीस पे जाएगा, क्योंकि पीछे कितना आना चाहिए? दो आना चाहिए। तो चार अट्ठे क्या होता है? बत्तीस होता है, बत्तीस में पीछे क्या आएगा? दो आएगा। भाग भी कर लेते हैं। एक सौ अठारह से सबसे पहले तीन पे जाएगा, सारे ऑप्शन तीन में है। तो कितना हो जाएगा? अठारह तीन चौवन, तीन सौ चौवन, सात, नौ में से पाँच गया चार, ज़ीरो। अब कितने पे जाएगा? चार पे। अठारह चौक बहत्तर, चार एकम चार। कितना हो जाएगा? चौंतीस परसेंट हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा थर्टी फोर। तो आपका आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। तो डिस्काउंट परसेंटेज निकालने का फॉर्मूला क्या रहेगा? डिस्काउंट डिवाइड में एमआरपी इंटू में सौ रहेगा। तो इसका आंसर रहेगा डी ऑप्शन थर्टी फोर, चौंतीस परसेंट। इससे आगे अगला क्वेश्चन, एक कुर्सी का अंकित मूल्य एमआरपी उसके क्रय मूल्य से 20 परसेंट अधिक है। कि एमआरपी जो है सीपी से कितना परसेंट अधिक है? 20 परसेंट। तो सीपी को लेट करेंगे 100, तो हमारा एमआरपी 20 परसेंट मोर करने के बाद कितना आएगा? 120 आएगा। यदि 20 रुपए की छूट के बाद कुर्सी 220 रुपए में बेची जाती है तो लाभ परसेंट कितना होगा? यहां पर 20 परसेंट रहेगा, रुपए नहीं होगा। 20 परसेंट की छूट के बाद तो हमारा सेलिंग प्राइस 20 परसेंट का डिस्काउंट कर देंगे तो एसपी कितना आएगा? 120 मल्टीप्लाई 20 का ऑफ चल रहा है तो 80 परसेंट, तो बारह अट्ठे कितना हो जाएगा? छियानवे हो जाएगा। कि छियानवे रुपए में क्या होगा? सेल रहेगा। अच्छा, परसेंटेज निकालनी है यदि बीस रुपए की छूट के बाद कुर्सी दो सौ बीस रुपए में बेची जाती है, ठीक है, सॉरी गलत हो गया से, सीपी सौ हो गया, बीस परसेंट ग्रेटर हो गया तो एक सौ बीस हो गया। क्वेश्चन कह रहा है कि बीस रुपए की छूट, बीस रुपए ही है, बीस रुपए की छूट के बाद एसपी कितना हो गया दो सौ बीस, तो एमआरपी कितना हो जाएगा दो सौ बीस प्लस में बीस, दो सौ चालीस रुपए हमारा क्या हो जाएगा एमआरपी हो जाएगा। कि दो सौ बीस में तो सेल हुई थी, बीस का डिस्काउंट था, तो एमआरपी कितना था उसका दो सौ चालीस था। निकालना क्या था, लाभ परसेंटेज निकालना था। तो उसके लिए हमें पहले सीपी निकालना पड़ेगा कि हमारा सीपी है कितना। तो ये कितने परसेंट की वैल्यू रहेगी, एक सौ बीस की वैल्यू रहेगी। क्यों रहेगी, क्योंकि ये है क्या एमआरपी, और एमआरपी कितना चल रहा है एक सौ बीस, तो वन परसेंट कितना हो जाएगा, भाग कर देंगे दो, सौ परसेंट कितना हो जाएगा दो सौ रुपए। कि उस वस्तु का जो सीपी है, कॉस्ट प्राइस है, वो कितना है दो सौ रुपए है, और सेलिंग प्राइस कितना था दो सौ बीस रुपए था। सेलिंग प्राइस कितना था दो सौ बीस था। तो प्रॉफिट कितने का हो गया, प्रॉफिट हो गया हमें बीस का, बीस रुपए का। प्रॉफिट परसेंटेज, तो प्रॉफिट डिवाइड में सीपी इंटू में सौ, दोनों जीरो कैंसिल हो जाएँगे और दो से भाग करेंगे दस परसेंट। तो सबसे पहले आपको एमआरपी और सीपी का रेशो बन गया। यहाँ से आपको एमआरपी गिवन बनेगा, एसपी दे रखा था और डिस्काउंट दे रखा था, दोनों रुपए में थे। अगर दोनों रुपए में थे तो हम एमआरपी निकाल देंगे ऐड करके, एमआरपी हो गया दो सौ चालीस, जिसे इक्वल रख देंगे रेशो में एमआरपी के। तो एक सौ बीस बराबर दो सौ चालीस के, एक का मान दो आएगा और सीपी निकाल देंगे, सौ का मान कितना हो जाएगा दो सौ हो जाएगा, कि हमने वस्तु को दो सौ रुपए में खरीदा था। अब बेचा कितने में था दो सौ बीस में, तो प्रॉफिट कितना का होगा बीस का रहेगा। इसकी परसेंटेज बनाएँगे तो परसेंटेज कितनी आएगी दस परसेंट आएगी। तो हमारा ए ऑप्शन क्या रहेगा यहाँ पे सही होगा। लास्ट क्वेश्चन आपका एग्जाम का, विक्रम ने एक परीक्षा में बत्तीस परसेंट अंक प्राप्त किए और वह पंद्रह अंकों से फेल हो गया। यदि वह सत्तावन परसेंट अंक प्राप्त करता तो उसे उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक अंकों से दस अंक अधिक मिलते, तो परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए कितने अंक होने चाहिए, कि परीक्षा में कितने अंकों पे पास होते हैं ये आपको बताना है। तो सबसे पहले क्वेश्चन कह रहा है कि बत्तीस परसेंट उसने प्राप्त किए और प्राप्त करने के बाद भी वो क्या हो गया, पंद्रह से क्या हो गया, फेल हो गया। यदि उसके बत्तीस की जगह सत्तावन परसेंट आते, बत्तीस की जगह कितना आते सत्तावन, तो उसके दस अंक अधिक होते, इट मीन्स दस अंकों से पास हो जाता। तो उसके अंकों में कितने का डिफरेंस हो गया, परसेंटेज की अगर बात करता हूँ तो पच्चीस परसेंट का।
और अंकों में डिफरेंस कितना आएगा? 25 का ही आएगा, क्योंकि फेल और पास की कंडीशन में डिफरेंस निकालने के लिए ऐड किया जाता है, क्योंकि फेल पहले से ही नेगेटिव का होता है और डिफरेंस माइनस लगाएँगे और दो बार माइनस पर क्या हो जाएगा, वो ऐड हो जाएगा। अगर ये दोनों पास होते हैं तो माइनस होते हैं, अगर ये दोनों फेल होते तो माइनस होते हैं, लेकिन अपोजिट में क्या होते हैं, डिफरेंस निकालने के लिए प्लस कर देते हैं। तो अंक बताने हैं कि कितने अंकों में पास होते हैं। तो 25% बराबर 25 को हो गया, तो 1% बराबर क्या होगा, एक ही बनेगा। तो 32%, 32% निकाल देते हैं क्योंकि उसके 32% अंक आए थे, तो 32% का मान क्या हो जाएगा, 32 बनेगा। तो 32% का अर्थ ये हो गया कि उसके 32 अंक ही क्या आए थे, आए थे, प्राप्त किए थे, ऑब्टेन थे। लेकिन वह 15 से क्या हो गया था, फेल हो गया था। यदि मैं इसमें 15 और ऐड कर दूँ तो क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा। और पास हो जाएगा कितने बन जाएँगे, 47। और 47 में यदि पास हो जाएगा तो यही हमारे क्या कहलाएँगे, उत्तीर्ण अंक कहलाएँगे। यही हमारे क्या कहलाएँगे, पास अंक कहलाएँगे। और यही हमारा क्या बन जाएगा, परसेंटेज बन जाएगा, क्योंकि एक बराबर एक चल रहा है तो एक परसेंट का ही एक बनता है, तो सैंतालीस अंक का भी सैंतालीस परसेंट बनेगा। तो अंक और परसेंट यहाँ पे बराबर चल रहे हैं, तो सैंतालीस अंकों पे क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा। आप दोनों कंडीशन से निकाल सकते हो। अगर आप सत्तावन से निकालते तो सत्तावन आता, सत्तावन में से दस को क्या करेंगे, माइनस करेंगे, क्योंकि दस अंक ज्यादा थे। तो दोनों कंडीशन से आप उसके अंक निकाल सकते हैं। तो आप क्लास यहीं पे कंप्लीट होती है। मैं, वो, मैंने एग्जाम के मैथ के क्वेश्चन के सभी क्वेश्चन का आपको सॉल्यूशन किया है। उम्मीद है सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। अगर क्वेश्चन आपको नहीं आता है तो आप वीडियो को दोबारा प्ले करके देख सकते हैं। और जिसने भी हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।